नमस्कार, मैं हूं arjita mishra और स्वागत है आपका India Public Khabar में। इस वक्त पूरे देश में एक पदयात्रा की चर्चा जोरों पर है और ये पदयात्रा इसलिए भी ज्यादा लाइमलाइट में है क्योंकि इसकी अगुवाई कर रहे हैं खुद बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री। हिंदुओं को एकता का संदेश देते हुए निकाली जा रही इस सनातन हिंदू एकता यात्रा को लेकर अब राजनीतिक हलचल भी तेज हो गई है, क्योंकि एक तरफ जहां कट्टर हिंदुत्ववादी नेता की इमेज के लिए जाने जाने वाले तेलंगाना के गोशा महल से BJP MLA T Raja Singh ने इस यात्रा के दौरान न सिर्फ हिंदू एकता जैसे बड़े मुद्दों पर खुलकर बात की, बल्कि अपने चिर परिचित अंदाज में उन्होंने Owaisi Brothers को लेकर धमाकेदार पलटवार किया। तो वहीं दूसरी तरफ Congress की तरफ से इस यात्रा को लेकर चौंकाने वाला बयान सामने आया है। तो चलिए देखते हैं क्या है पूरा मामला। बागेश्वर धाम से राजा राम मंदिर ओरछा तक लगभग 160 किलोमीटर तक की इस सनातन हिंदू एकता यात्रा को लीड कर रहे बागेश्वर धाम के पीठाधीश्वर पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री हिंदुओं को एकता का संदेश देने के लिए पैदल निकल पड़े हैं। 29 नवंबर को ओरछा में इस यात्रा का समापन हो जाएगा, लेकिन उससे पहले हर रोज यात्रा के दौरान बड़ी-बड़ी दिग्गज हस्तियां भी इस यात्रा से जुड़ रही हैं। हालांकि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री तो इस दौरान हिंदुत्व और सनातन धर्म पर बयानों से सुर्खियों में बने ही हुए हैं। तो इसी कड़ी में बीते दिन Baba Bageshwar की पदयात्रा में शामिल होने पहुंचे तेलंगाना के गोशा महल से bjp विधायक T Raja Singh ने ऐसे जोरदार बयान दिए जिसकी चर्चा अब हर तरफ हो रही है, क्योंकि हमेशा की तरह एक बार फिर उनके निशाने पर रहे एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी और उनके भाई और एआईएमआईएम विधायक अकबरुद्दीन ओवैसी। लेकिन इसके साथ ही Congress के विधायक ने भी इस यात्रा को लेकर एक विवादित बयान दिया है, जिसके बाद से Baba Bageshwar की इस यात्रा को लेकर चर्चाओं का बाजार गर्मा गया है। असल में मध्य प्रदेश के छतरपुर स्थित बागेश्वर धाम से धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की सनातन हिंदू एकता पदयात्रा की शुरुआत हो चुकी है। 29 नवंबर को ओरछा में समाप्त होने वाली इस पदयात्रा को लोगों का लगातार अपार जन समर्थन मिल रहा है। बीते दिन पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के द्वारा निकाली जा रही सनातन हिंदू एकता पदयात्रा के दूसरे दिन उमड़ी भीड़ लगभग साठ हजार के आसपास पहुंच गई। देश के अलग-अलग जिलों और राज्यों से पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री के समर्थन में लोग आ रहे हैं। पदयात्रा के दूसरे दिन छतरपुर शहर में प्रवेश करते ही पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने शहर के पन्ना नाका चौराहे पर बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की प्रतिमा पर पहुंचकर माल्यार्पण किया और जैसे ही पंडित धीरेन्द्र कृष्ण ने बाबा साहेब की प्रतिमा पर माल्यार्पण किया तो भीड़ में से लोग जात पात की करो विदाई, सारे हिंदू भाई भाई के नारे लगाने लगे। ऐसा लगा कि बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जिस मंशा के साथ यात्रा निकाल रहे हैं वो सफल होते हुए दिखाई दे रही है।
इसी कड़ी में Baba Bageshwar पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री ने मंदिरों और मस्जिदों में राष्ट्रगान बजाने को लेकर बड़ी बात कही। Baba Bageshwar ने कहा कि बाबर और अकबर के शासनकाल में इन लोगों ने काशी विश्वनाथ मंदिर को मस्जिद घोषित कर दिया, जहां पर श्री कृष्ण प्रकट हुए वहां पर एक मस्जिद बना दी गई। इतना ही नहीं, उन्होंने कई जगहों पर देश में अपना अधिकार जताया है। उन्होंने कहा कि हम राजनीति करना नहीं जानते। वहीं इस यात्रा में शामिल होने के लिए तेलंगाना के गोशा महल से bjp विधायक T Raja खजुराहो पहुंचे। इस दौरान उन्होंने पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की जमकर तारीफ की। उन्होंने इस यात्रा का विरोध करने वालों को नाजायज हिंदुओं की औलादे कहा। साथ ही मंदिर और मस्जिद में राष्ट्रगान का समर्थन भी किया। T Raja ने कहा कि सम्मान कीजिए या फिर देश छोड़ दीजिए। इस बीच एक इंटरव्यू के दौरान असदुद्दीन ओवैसी और अकबरुद्दीन ओवैसी के 15 मिनट वाले बयानों पर बात करते हुए T Raja ने कहा, Owaisi Brothers के कान खोलने के लिए हमें तीखा बोलना पड़ता है, तब जाकर ये लोग सुनते हैं। हमने उस समय भी चैलेंज किया था और आज भी चैलेंज कर रहे हैं। 15 मिनट छोड़ो, 5 मिनट आ जाओ। 5 मिनट तुम अपनी सिक्योरिटी छोड़ो, हम हमारी सिक्योरिटी छोड़ेंगे। 5 मिनट में 72 हूरों से तुम्हें ना मिला दे हम, हमारा नाम T Raja Singh नहीं। वहीं एक और इंटरव्यू में ओवैसी बंधुओं पर तंज कसते हुए T Raja ने कहा कि उन दो भाइयों यानी Owaisi Brothers के नाम मर्यादा से लीजिए, वो दोनों साले हैं हमारे। मुसलमानों के सबसे बड़े दुश्मन ये दो भाई हैं। मुसलमानों की तस्वीर लगाकर करोड़ों अरबों रुपए कमाने वाले ये दो भाई हैं। आपको बता दें कि इससे पहले T Raja Singh ने एक्स पोस्ट में इस पदयात्रा में शामिल होने से पहले लिखा था कि हिंदू जगाने आया हूं, हिंदू जगा कर जाऊंगा, जब तक मुझ में जान है भारत को हिंदू राष्ट्र बनाऊंगा। जय श्री राम, जय बागेश्वर धाम। हालांकि दूसरी तरफ बागेश्वर बाबा की यात्रा पर जारी राजनीतिक बयानबाजी के बीच Congress में दो फाड़ होते नजर आ रहे हैं। Congress विधायक फूल सिंह बरैया ने बाबा धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री की यात्रा को लेकर विवादित बयान दे दिया, तो वहीं दूसरी तरफ परिवार के साथ खुद इस यात्रा में शामिल हुए एक और Congress विधायक ने इसे निजी आस्था का विषय बताया। हुआ यूं कि बीते दिन पीसीसी में प्रदेश Congress की कार्य समिति बैठक में शामिल होने भांडेर से Congress विधायक फूल सिंह बरैया भोपाल पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने कहा कि पीएम मोदी की देश में ताकत घट रही है, मोदी कमजोर हो रहे हैं। फूल सिंह बरैया का कहना था कि हिंदू राष्ट्र बनाने के लिए पहले हिंदू तो बनाओ। उन्होंने कहा कि जब भारत में हिंदू है ही नहीं तो हिंदू राष्ट्र कैसे बनेगा। यही नहीं, बरैया ने कहा कि बागेश्वर बाबा मोदी जी के आदेश पर गुंडागर्दी कर रहे हैं, लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं। वो ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब ज्यादा लोग बेवकूफ बनेंगे तो मोदी जी ज्यादा समय तक राज करेंगे। साथ ही मुस्लिम धर्म गुरुओं की ओर से इस पदयात्रा पर बैंड लगाने को लेकर बरैया ने कहा कि उनके साथ घटनाएं घटी हैं तो वो मांग कर रहे हैं, उनकी जायज मांग है। हिंदू संकट में नहीं है, bjp संकट में है। मैंने ग्रंथ पढ़े हैं, रामायण पढ़ी है, महाभारत पढ़ी है, वेद पढ़े हैं, कहीं हिंदू नहीं लिखा है। ज्यादा लंबा राज करना है तो लोगों को बेवकूफ बनाना है। वहीं दूसरी तरफ Congress विधायक जयवर्धन सिंह के इस यात्रा में शामिल होने पर खुद सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा कि ये प्रोग्राम किसका है, इससे वोट किसके बढ़ेंगे। उधर पूर्व मंत्री और Congress विधायक जयवर्धन सिंह ने कहा कि धर्म एक निजी आस्था है, हमारे परिवार ने हमेशा सनातन धर्म का पालन किया है। ये बात बागेश्वर धाम महाराज ने कई बार कही है। उन्होंने कहा है कि जो सनातनी है उससे चर्चा करते हैं। मैं चार साल पहले उनकी कथा में शामिल हुआ था, जब यात्रा के बारे में जानकारी मिली थी तो मैं भी वहां पहुंचा, उनमें आस्था है। आपको यहां बता दें कि अनुसूचित जाति के नेता फूल सिंह बरैया दतिया की भांडेर विधानसभा सीट से 2023 के विधायक चुने गए। वो लोकसभा चुनाव 2024 के लिए भिंड दतिया सीट से Congress के प्रत्याशी भी रहे, लेकिन उनके हाथ सिर्फ हार लगी। विधानसभा चुनाव 2023 में एक प्रतिज्ञा के मुताबिक खुद का मुंह काला करने के लिए वो राजभवन पहुंच गए। उन्होंने कहा था कि विधानसभा चुनाव में bjp प्रदेश में 50 से ज्यादा सीटों पर जीतेगी तो वो अपना मुंह काला कर लेंगे। जब परिणाम आए तो Congress महज छियासठ सीटों पर ही सिमट गई थी। बहरहाल अब अब यात्रा पर वापस गौर करें तो बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की पदयात्रा 21 नवंबर से शुरू हो चुकी है और ये 29 नवंबर तक जारी रहेगी। इसमें कुल आठ पड़ाव होंगे। पंडित धीरेन्द्र शास्त्री की पदयात्रा में देश भर के बीस हजार से भी ज्यादा लोगों के शामिल होने की खबर है। इनमें भारी मात्रा में साधु संत तो जुड़ ही रहे हैं, बल्कि अलग-अलग सामाजिक संगठनों के लोग भी जुड़ रहे हैं। इतने सारे लोगों के पदयात्रा में शामिल होने के बाद में पुलिस भी कानून व्यवस्था का पूरा ख्याल रख रही है। करीब सात सौ से ज्यादा पुलिसकर्मी सुरक्षा व्यवस्था में तैनात बताए जा रहे हैं। ऐसे में इतने बड़े लेवल पर हिंदू एकता का संदेश देते हुए जहां इस यात्रा को भारी जन समर्थन मिल रहा है, तो वहीं bjp विधायक T Raja Singh और Congress विधायक फूल सिंह बरैया के बयानों ने इसे पॉलिटिकल एंगल भी दे दिया है। फिलहाल इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है, कमेंट में लिखकर अपनी राय जरूर बताएं। बने रहें India Public Khabar के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।